ऑनलाइन महावास्तु फाउंडेशन कोर्स को करने की आपकी एक्साइटमेंट को मैं बहुत अच्छे से समझ पा रहा हूँ। नए लोग तो एनरोल कर ही रहे हैं, परंतु पुराने आचार्य, महावास्तु एक्सपर्ट्स जो कि प्रोफेशनली बहुत अच्छा कर रहे हैं, वो भी इस कोर्स को रिपीट करना चाह रहे हैं। इसको देख के मुझे सच में खुशी होती है कि अपने स्किल्स को, जो आपके प्रोफेशनल स्किल्स हैं, उनको शार्पन करने के लिए, अपनी प्रोफेशनल प्रैक्टिस में अपनी एडवाइस की धार को तीखा करने के लिए तुम सदा प्रयासरत रहते हो। ये बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि एक एडवाइज़र के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है कि वो स्वयं को हमेशा अपग्रेड करता रहे, अपने ज्ञान की धार को पैना करके रखे। तो आप लोगों ने जो मुझे चिट्ठियां लिखी या आपके इंट्यूटिव ट्रेनर के माध्यम से आप लोग जो मुझे मैसेजेस भेजते हो, उसमें पिछले दो तीन दिनों से बहुत ज़्यादा मैसेजेस इसी बात के आ रहे हैं कि इस कोर्स में किस दिन क्या होने वाला है। हालांकि मैं कहता हूं भाई अपने ट्रेनर से पूछ लीजिए, आपके बहुत सारे साथियों ने किया है, पिछली बार तो करीब ढाई पौने तीन हजार लोगों ने किया अपने परिवार के, तो आप उनसे जानकारी ले लीजिए। पर ठीक है, मुझी से सुनना है तो मैं आप लोगों से शेयर करता हूं, क्योंकि मैंने पहले सब एक लिस्ट बनाई कि भाई किस दिन हम क्या करने वाले हैं, और फिर उस लिस्ट में उसको थोड़ा सा और तरीके से लिखा, सारगर्भित रूप में लिखा। तो मैं आपसे शेयर करता हूं कि हम अपने ये दो हफ्तों के कोर्स में क्या-क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहले दिन आप लोग जानेंगे कि सोलह दिशाओं के जो प्रभाव हैं, जो गुणधर्म हैं, उनके पीछे का रहस्य क्या है, ये कैसे निर्धारित हुए, इसका रहस्य आप लोग जानेंगे कि ये कैसे पैदा होते हैं, जो ये गुण पैदा होते हैं। और फिर जानेंगे कि पांच तत्वों के गुण क्या हैं। और फिर डिजिटल शक्ति चक्र से मिनटों में आप पहचानेंगे कि सोलह जोन कैसे रिकग्नाइज होते हैं। है ना कमाल की बात? ताकि खट से पहचान लें कि इस जोन में यहां पर ये कुछ तो भी असंतुलन है। और फिर गूगल अर्थ से दिशा देखने के सूत्रों को आप लोग जानेंगे और आपके ट्रेनर्स आपकी मदद करेंगे कि किस प्रकार से आपने सही दिशा को देखना है।
और 16 जोन नक्शे में भी कैसे मार्क करने हैं, सेंटर सही से कैसे निकालना है और उसके लिए भी एक सॉफ्टवेयर जो है उसको कैसे यूज करना है। फिर दूसरे दिन, क्योंकि ये आपने प्रैक्टिस करनी है और हर दिन कोई ना कोई असाइनमेंट है ताकि आप अपने हाथ से काम करें और आपको सब कुछ अच्छे से आत्मसात हो जाए। दूसरे दिन हम आगे बढ़ेंगे कि पंच तत्वों से उपचार करने की विधि क्या है, कैसे यूटिलाइज करें पंच तत्वों के गुणधर्मों को। और फिर दूसरे दिन की असाइनमेंट में आप करेंगे कि डिप्रेशन को हटाने और कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए महावास्तु के सरल परंतु बहुत प्रभावशाली उपचार क्या है। तीसरे दिन हम आगे बढ़ेंगे कि दिशा बल को कैसे जानें, किस दिशा का बल कितना है, कम हो रखा है कि ज्यादा हो रखा है, उस पर आप लोग प्रैक्टिकल करेंगे। और महावास्तु वर्किंग का जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, उस प्रोसेस को, उस फ्लो चार्ट को अच्छे से समझेंगे और साथ में प्रश्नोत्तर रहेंगे कि अब तक जो आपने प्रैक्टिकल किए हैं क्या उसमें आपको कोई दिक्कत तो नहीं आ रही, क्योंकि ये बेसिक फाउंडेशन है जिसके आधार पर आप महावास्तु के बाकी के सारे के सारे उपचार, अवलोकन और जो भी कुछ डिजाइन करना है वो सब समझते हैं। चौथे दिन 32 प्रकार के दरवाजे कैसे मार्क करें, उनके प्रभाव कैसे हैं, उनका मिलान कैसे करें सिम्टम से, और फिर अगर वो दोषकारक हैं तो उनके सरल उपचार कैसे करें। 16 दिशाओं में गतिविधियों, उपयोगी उपकरणों और सजावट के सामान के प्रभाव को किस तरीके से उसका आकलन करें, उसका इवैल्यूएशन करें, और अगर कुछ तो भी प्रॉब्लम उसकी वजह से है तो पंच तत्वों के आधार पर और महावास्तु की तकनीकों के आधार पर कैसे उसको संतुलित करके उसके नेगेटिव प्रभाव को नलीफाई करें, हटाएं। फिर पांचवें दिन हम बात करेंगे कि जीवन में सफल होने के लिए और कर्मों को सफल करने के लिए जो जरूरी ज्ञान है, जो नो how है, उसको पाने के लिए या फिर बच्चों की पढ़ाई को बेहतर करने के लिए महावास्तु के क्या उपचार हैं, इस पर आप लोग असाइनमेंट करेंगे, अपने घर को इवैल्यूएट करेंगे। फिर छठे दिन हम चर्चा करेंगे रिश्तों की। स्वयं से और ईश्वर से सबसे पहले अपने संबंध का अवलोकन करेंगे। अगर आप खुश रहते हैं, अगर आपको चिंता नहीं सताती, अगर आपको अनावश्यक डर नहीं सताते, तो इसका अर्थ है कि ईश्वर से आपका संबंध बहुत अच्छा है।
तो अपने आप से और ईश्वर से अपने संबंध का अवलोकन वास्तुशास्त्र के सूत्रों के आधार पर कैसे करें और फिर महावास्तु के उपचारों से उस संबंध को सशक्त कैसे करें, इस पर चर्चा होगी। और यहां से हम शुरुआत करेंगे कि क्या वास्तु दोषों की वजह से परिवार में आपसी समन्वय नहीं है या और भी जो रिश्ते हैं उसके बारे में हम इवैल्यूएट करना सीखेंगे। सातवें दिन जीवन के सोलह संदर्भों से संबंधित रिश्ते, उनकी गुणवत्ता, उनकी गरिमा, उनकी गहराई, इस सब को आप महावास्तु की अवलोकन विधियों से जांचेंगे अपने घर को इवैल्यूएट करते हुए। इसी प्रकार से हैं सारी असाइनमेंट्स। और फिर अगर कहीं पर इम्बैलेंस है, किसी पर्टिकुलर जोन में इम्बैलेंस है, तो उससे आपका कौन सा दुनियावी रिश्ता डिस्टर्ब हो रहा है, इसको पहचानना सीखेंगे और उसके लिए महावास्तु की छोटी-छोटी रेमेडीज सरल से उपचार करके कैसे संबंधों को संतुलित करना है, इस पर आप काम करोगे। फिर आठवें दिन जो आपका सेशन रहेगा, उस सेशन में समराइज करेंगे कि जो महावास्तु की सोलह प्रभावशाली तकनीकें हैं जिनसे किसी भी प्रकार का वास्तु दोष दूर किया जा सकता है, उनको समझेंगे, उनको एक बार अच्छे से देखेंगे, उनको कैसे अप्लाई करना है उनके वीडियोस को देखेंगे ताकि एकदम दिमाग में बैठ जाए। और फिर इंट्यूटिव आचार्यों के द्वारा आपको योगदान दिया जाएगा और उपचार दिए जाएंगे संबंधों के बारे में, ज्ञान के बारे में, बच्चों की पढ़ाई के बारे में, ये जो डिप्रेशन, कॉन्फिडेंस और मनस क्लैरिटी के लिए, मानसिक स्पष्टता के लिए इस दिन आपको योगदान देंगे आपके आचार्य। और आपकी वर्किंग पर जितने भी अब तक के कोई सवाल हैं उनके भी उत्तर देंगे। फिर नौवें दिन हम लोग शिफ्ट करेंगे कि हेल्थ के लिए एक बिल्डिंग को किस प्रकार से इवैल्यूएट किया जाता है, कैसे जांच करी जाती है कि कहीं वास्तु दोष की वजह से कोई हेल्थ इश्यूज तो नहीं है, कोई वास्तु की वजह से समस्या तो नहीं है। उसके लिए वास्तु पुरुष की मर्म रेखाओं से कैसे पकड़ें पीड़ा व बीमारी के कारण, अपनी इम्यूनिटी, ताकत और पेट की सफाई से संबंधित वास्तु अवलोकन कैसे करें, और फिर पीड़ा हटाने और सेहत को बढ़ाने के लिए जो सरल महावास्तु के उपचार हैं उनको यूज करते हुए कैसे एक हेल्दी एनवायरनमेंट को हम लोग निर्मित करें। और दसवें दिन आयुर्वेद के वात, पित्त और कफ दोषों का महावास्तु के सोलह जोन से क्या संबंध है, इसको जानेंगे।
और आयुर्वेद वालों के लिए जिनको आयुर्वेद की या योग की अवेयरनेस है, उनको बहुत मज़ा आता है इस सेशन में। और फिर सेहत के लिए महावास्तु का अवलोकन त्रिदोषों का कैसे करें, और फिर रोग निवारक वातावरण के लिए महावास्तु के जो सरल उपचार हैं वो कैसे करें, इसको समझेंगे। ग्यारहवां दिन है पैसा कमाने के पांच वास्तु रहस्य। वो पांच रहस्य कौन से हैं जिनको पकड़ लेने से, जिनको समझ लेने से आपको पता चलता है कि आप जीवन में पैसा क्यों कमा रहे हो या क्यों नहीं कमा रहे हो। अपने पैसा कमाने के रहस्य को, अपने, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति का एक अपनी अपनी रेसिपी है, अपना रहस्य है पैसा कमाने का। अपने पैसे कमाने के रहस्य को सोलह दिशाओं में हम कैसे पहचानें और फिर अपनी कमाई के ढंग के अनुसार पांच जोन में महावास्तु के उपचार कैसे करें ताकि सतत प्रवाह बना रहे पैसे का। इसी को आगे बढ़ाते हुए बारहवें दिन पैसे की समृद्धि के तीन सोपान हैं। ग्यारहवें दिन तो हमने बात करी कि पैसा बनाते कैसे हैं। बारहवें दिन हम बात कर रहे हैं कि समृद्धि के तीन सोपान कौन से हैं, उसी से प्रत्येक व्यक्ति गुजरता है। तो अपने सोपान की पहचान कैसे करें कि हम कौन से लेवल पर काम कर रहे हैं, और फिर उसके अनुसार दिशाओं को जागृत करने के लिए, दिशाओं को अपने हक में करने के लिए कैसे हम सशक्त और प्रभावशाली उपचार करें ताकि हम एक सोपान से दूसरे सोपान की ओर बढ़ सकें और जीवन में पैसे की समृद्धि बढ़ती चली जाए। तेरहवें दिन जो है, थर्टींथ डे, हम चर्चा करेंगे कि जरूरतमंदी से अपार एवं वैभवशाली संपन्नता की रहस्यमयी यात्रा क्या है, उसके क्या सूत्र हैं कि एक व्यक्ति जरूरतमंदी की पूर्ति से अपार और वैभवशाली संपन्नता की यात्रा कैसे करता है, उसके सूत्र क्या हैं, उसके साधन क्या हैं, उसकी साधना क्या है। बहुत कीमती है ये बात और मैं चाहता हूं कि मेरे परिवार को ये बात अच्छे से ध्यान में रहे, चाहे आपने आगे चल के प्रोफेशनली प्रैक्टिस करनी हो और चाहे अपना सहज जीवन में महावास्तु की विधियों को लगाना हो, तो बहुत ही सुंदर और बहुत ही इंसाइटफुल ये संदर्भ है। और फिर चौदहवें दिन, फोर्टीन्थ डे, ये जो ऑनलाइन महावास्तु फाउंडेशन कोर्स है, इसको हम सारगर्भित रूप में इसका निष्कर्ष निकालेंगे, इसके मेन बिंदुओं को एक बार फिर से चेक करेंगे और फिर सफल, सुखी और समृद्ध व स्नेहमयी जीवन जीने और आगे बढ़ते रहने के लिए जो सनातन वैदिक सूत्र हैं, थोड़ा सा उनकी चर्चा करेंगे ताकि आप हमेशा सुखी रहें, समृद्ध रहें, खुश रहें और आपका जीवन स्नेहमयी हो, आशीर्वादित हो, ईश्वर की अनुकंपा सदा बनी रहे। उसके लिए कुछ जीवन उपयोगी बातें करेंगे और हम इसको पूरा करेंगे। तो इस प्रकार से अपना ये जो कोर्स है पूरा होगा। और इसी ऑडियो को अगर आप एक दो बार सुन लेंगे तो मैंने प्रतिदिन की बहुत ही संक्षिप्त में रूपरेखा आपसे तय करी है, क्योंकि इससे थोड़ा ज़्यादा है। जब असाइनमेंट करने लगेंगे तो लगेगा कि अरे अरे ये ये टॉपिक भी हैं, पर वो तभी दिख जाएंगे। पर एक संक्षिप्त रूपरेखा मैंने आपके सामने रखी है। ढेर सारी शुभकामनाएं, बहुत अच्छे से सीखिए, आत्मसात करिए और हमारी वैदिक विद्याओं के ज्ञान के प्रकाश को स्वयं भी अपनाएं और दूसरों की भी मदद करें। सीखने के लिए मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं।